Ayodhya में भगवान Shri Ram विराज गए हैं, लेकिन अगर हम मेरठ की बात करें तो क्या टीवी के राम लोकतंत्र के मंदिर में पहुंचेंगे? इन्हीं सब मुद्दों पर बातचीत के लिए हमारे साथ BJP के मेरठ से प्रत्याशी Arun Govil मौजूद है। सर, बहुत बहुत स्वागत है Bharat Samachar पर। सबसे पहला सवाल सर कि आप लोगों के बीच में पहुंच रहे हैं, क्या फीडबैक लोगों का आपका मिल रहा है, क्योंकि आप लंबे जब से आपको प्रत्याशी बनाया गया आप लगातार प्रचार अभियान में जुटे हुए हैं।
जी हाँ, मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है, बहुत पॉजिटिव रिस्पांस है, बहुत प्यार मिल रहा है, आदर है, सम्मान है, और वो जो लोगों के चेहरे पर दिखता है, उनके जो भाव हैं वो दिखता है, और वही बताता है कि चुनाव के प्रति भी उनके मन में बहुत बहुत उत्साह है।
सर, आ, Samajwadi Party की अगर हम बात करें तो यहाँ पर प्रत्याशी भी बदले गए मेरठ सीट पर। चुनौती के तौर पर आप सपा और बसपा में से देखते हैं कि आपके सामने कोई पार्टी है?
देखिए, कभी भी जो जहाँ तक मेरा तजुर्बा है कि जब हम कोई भी किसी भी चीज़ में कम्पीट कर रहे होते हैं तो हमें किसी को भी आ, कहते हैं ना कि हल्के में तो नहीं लेना चाहिए, लेकिन ऐसी मुझे बहुत ज़्यादा चुनौती भी नहीं कोई लग रही है उसमें।
किस तरह से सर मेरठ में आपको प्रेम मिल रहा है, क्योंकि आप टीवी के राम है, जहां जाते हैं वहां पर भव्य स्वागत भी, अलग-अलग तस्वीरें भी हम सब ने देखी है जहां आपका स्वागत किया जा रहा है।
हाँ, तो मैं वही आपसे कह रहा हूँ कि क्योंकि वही बताता है कि आ, सभी कुछ यहाँ मेरे लिए पॉजिटिव है बहुत।
किन मुद्दों के साथ आप सर चुनावी मैदान में हैं और लोगों के बीच जा रहे हैं तो वादा कर रहे हैं कि सांसद बनने के बाद उन वादों को पूरा करेंगे?
नहीं, मैं देखिए अभी मुद्दे तो अगर आप चुनाव मेरा कैंपेन देखें तो कैंपेन में ना मैं कुछ बोल रहा हूँ ना वो लोग कुछ बोल रहे हैं, वो सिर्फ बस सम्मान हो रहा है, आदर हो रहा है। मतलब मुझे चार दोनों तरफ हज़ारों लोग निकल आते हैं, महिलाएं जो घर से नहीं निकलती वो बाहर आकर इतनी उत्साहित हैं कि इस इस समय सिर्फ एक संपर्क हो रहा है, बिल्कुल कनेक्ट हो रहा है बिल्कुल। और आ, मतलब उस तरह की सभाएं नहीं हैं, नहीं मैं मैं नहीं कर पा रहा हूँ या मैं नहीं कर रहा हूँ अभी कि जो जिनमें बड़ी बड़ी बातें बोली जाती हैं, you know, सामने सब लोग बैठे होते हैं, एक व्यक्ति माइक पकड़ कर खड़ा, उस तरह का नहीं है ये जनसंपर्क। ये जनसंपर्क सिर्फ इस वक्त कांटेक्ट का है बेसिकली। पर हर जगह के अपने मुद्दे ज़रूर होते हैं और यहाँ भी ज़रूर हैं मुद्दे। मैंने देखा यहाँ ट्रैफिक जैम बहुत रहता है मेरठ में, <laughs> रिंग रोड वगैरह जो है अभी अधूरी है, इनर रिंग रोड, जिससे ये सब हो सकता है। गांव में मैंने देखा सड़कें ठीक नहीं हैं कुछ, बहुत सारे गांव में, इवन मेरठ में भी कुछ सड़कें ठीक नहीं हैं। जो सड़क के किनारे जो पानी भरा रहता है वो कुछ बहुत अच्छा नहीं है, अच्छा नहीं होता सेहत के लिए। ये सारी चीज़ें हैं जो धीरे धीरे के और भी जो मुद्दे हैं बेसिकली वो जैसे जैसे सामने आते रहेंगे, जब हम जनता हमें चुन लेगी तो फिर जैसे जैसे वो सामने आते रहेंगे वैसे वैसे हम यहाँ के लोगों के साथ मिलकर, जो हमारे यहाँ के सीनियर्स होंगे। और अब मेरठ के लिए तो मैं I will not be a celebrity at all, मैं यहाँ एक BJP के कार्यकर्ता की तरह हैसियत से काम करूँगा, तो सब लोगों से जान करके उनकी परेशानियाँ क्या हैं, सीनियर्स की सलाह लेकर और दूसरे कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर, पूरी टीम के साथ मिलकर हम इन मुद्दों को सॉल्व करेंगे, जो भी मुद्दे आएंगे।
सर, एक सवाल ये भी है कि ये भी आरोप आपके ऊपर लगाया जा रहा है कि सेलिब्रिटी जो, जो सांसद बनते हैं वो फिर क्षेत्र में नहीं पहुंचते हैं, तो विपक्षी पार्टियां ये आरोप लगा रही है कि मेरठ से जीतने के बाद आप भी मेरठ नहीं पहुंचेंगे, ऐसा है?
इसका दो तो दो दो बातें होती हैं, या तो आप जो मैं कह रहा हूँ कि मैं ऐसा मेरे साथ नहीं होगा, या तो आप उस पर यकीन कर लें, और अगर यकीन आप नहीं कर रहे हैं तो फिर समय बताएगा।
सर, एक सवाल ये भी है कि मेरठ क्रांतिकारी भूमि रही है, ऐसे में जो उद्योग है मेरठ की वो कहीं ना कहीं चरमरा गई है, चाहे हम मेरठ की बैट की बात करें या फुटबॉल की बात करते हैं, तो इसको किस तरह से आप सांसद अगर बनते हैं तो पूरा करेंगे?
वो उसको थोड़ा देखिए स्टडी करना पड़ेगा। अब आज ऑफ हैंड अभी मैं आया हूँ यहाँ पर, तो अभी इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको पहले स्टडी करना पड़ेगा, उनको कि क्या प्रॉब्लम्स है, कहाँ प्रॉब्लम है, तभी वो दूर हो पाएगी, है ना। तो अभी उस बात का समय नहीं आया क्योंकि अभी मैं यहाँ सांसद नहीं हूँ, लेकिन एज I said it कि यहाँ के जो भी मुद्दे हैं जो सामने आएंगे या जो लोग हमारे पास लेकर आएंगे उनको एड्रेस तो किया ही जाएगा ना।
आखिरी सवाल है सर मेरा कि जब आप यहाँ, जब से आपको प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी ने बनाया है, एक आरोप ये भी लगाया गया कि आप मेरठ के नहीं हैं, लेकिन जब आप लोगों के बीच में जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर भी हमने देखा कि कई लोग पहुंचे हुए हैं आपसे मुलाकात करने के लिए, तो ऐसा ये जो आरोप लगा रहा है इसमें कितनी सच्चाई आपको लगती है या फिर निराधार? क्योंकि मेरठ सीट BJP के पास है, मेरठ से राजेंद्र अग्रवाल सांसद रहे हैं।
नहीं, ये आरोप तो बिल्कुल निराधार है। मैं, मैं I was born here, I was brought up here, I studied here, I have spent almost 21-22 years of my life in Meerut. मुझसे जब भी कभी पूछा गया है कि मैं कहाँ का हूँ तो मैं, मैं, मेरे मुँह से तो यही निकलता है कि मैं मेरठ का हूँ, because I was born here. तो ये आरोप तो लगाना बिल्कुल निराधार है, गलत है। तो।
बहुत शुक्रिया सर बातचीत के लिए। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि जनता के बीच में जब जा रहे हैं तो खूब प्रेम मिल रहा है और चुनौती के तौर पर तो नहीं, लेकिन जो है वो लगातार प्रचार अभियान कर रहे हैं और जीत कर संसद भी पहुंचेंगे। कैमरा पर्सन रोहित के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, मेरठ।